Chapter 7, अध्याय 7 देख रहे हैं, tribes, nomads and settled communities. इसका मतलब है जनजातियां, nomads खानाबदोश, सेटल्ड कम्युनिटीज मतलब बसे हुए समुदाय। इसके सवाल जवाब लेंगे हम, लेकिन यहां जो सवाल जवाब होंगे वो multiple choice question, objective questions लेंगे, ट्रू फॉल्स लेंगे, फिल इन द ब्लैंक्स लेंगे। उसमें जहां जहां इन चित्रों की जरूरत होगी वहां मैं आपको वापस लेके आऊंगा। ये एक जितनी भी जनजातियां उस जमाने में रही, हम बात कर रहे हैं साढ़े सात सौ से अठारह सत्रह सौ पचास करीब, मतलब आठवीं से अठारहवीं शताब्दी के बीच में, उस जमाने में जहां जहां जो जो जनजातियां रहीं उनका ये एक विवरण है। इसके इस पे भी हम लौटेंगे। सबसे पहला सवाल है इसमें, who prescribe the varna rule, वर्ण व्यवस्था, वर्ण सिस्टम, वर्ण व्यवस्था ये किसने प्रिस्क्राइब की थी, किसके कहने पर हुई थी, कौन इसके संरक्षक थे या ये कहें कौन बनाते थे? तो उत्तर है इसका ब्राह्मण्स। क्या उत्तर है? ब्राह्मण्स। ब्राह्मणों ने जो वर्ण व्यवस्था बनाई वो ये है, ब्राह्मण सबसे ऊपर, क्षत्रिय, ब्राह्मण जो है वो संस्कृत का ज्ञान रखते हैं और जितने भी धार्मिक ग्रंथ हैं, चाहे गीता ले लें, चाहे अलग अलग उपनिषद ले लें, उन सब का ज्ञान रखते हैं, तरह तरह के कर्मकांड करते हैं। इसके अलावा इसके नीचे आता है आपका क्षत्रिय। क्षत्रिय वॉरियर्स हैं, अपने क्षेत्र की रक्षण करते हैं, राजा वगैरह, राजा, किंग, एम्परर इसी में आते थे। वैश्य हो गए जो ट्रेडिंग का काम करते थे, सामान का खरीद फरोख्त करते थे। शूद्राज, शूद्रा में सबसे जो इन सब के काम करने वाले थे, और इससे नीचे भी अतिशूद्र आते हैं, वो गंदा मैला ढोने वाले। Tribals obtain their livelihood from, जो जनजातियां हैं, अक्सर आपने देखा होगा कि जनजातियां या जो tribes हैं वो आज भी आपको देख आप देखेंगे तो जंगल के इलाके में ज़्यादा हैं, जंगलात जहां फॉरेस्ट है, वन क्षेत्र है, तो इनकी लाइवलीहुड वहीं उसी पे डिपेंडेंट होती थी, उसी से ली जाती थी, चाहे वो किसी का शिकार कर रहे हो जानवर का, चाहे वो खेती कर रहे हो, चाहे वो हर्डिंग कर रहे हो, यानी हर्डिंग मतलब होता है पशुचारण। तो ये सारी के सारी से ही वो, अभी मैं सबको जब चित्रण आपको दिखाऊंगा, यहाँ पर आप एक बार और देख लीजिए, जितनी भी जनजाति आप देखेंगे ये अपना कहाँ से पाती हैं भरण पोषण, ये या तो जानवरों से या खेती खेतीबाड़ी से, संग्रहण से, शिकार से। तो ऑल ऑफ these कर दीजिए इसको। Which tribe was influential in Punjab in thirteenth and fourteen century? तेरहवीं और चौदहवीं शताब्दी में कौन सी ट्राइब ऐसी थी, कौन सी ऐसी जनजाति थी जो इन्फ्लुएंशियल थी? तो इसका उत्तर है खोखर। अब एक एक करके आपको ले जाऊंगा यहाँ पे कौन सी कहां पर है, तो इसे ध्यान रहेगा आपको। खोखर, तो मैं पंजाब और कश्मीर की बात कर रहा हूं, यहां पर आप देखिएगा या खोखर दिख रहा है, थोड़ा सा इसको ब्रॉड कर देता हूं, यह है खोखर, ठीक। तो ये खोखर है, आप पंजाब में तेरहवीं और चौदहवीं शताब्दी में ये जो खोखर आप देख रहे हैं वो काफी इन्फ्लुएंशियल थी। इन्फ्लुएंशियल मतलब होता है प्रभावशाली, प्रभावशाली।
Which tribal group established a powerful kingdom in Assam? Assam में कौन सी ऐसी ट्राइब थी, जनजाति थी, जिसने एक बहुत बड़ा एम्पायर खड़ा किया या कहें राज्य खड़ा किया? तो उसका उत्तर है अहोम। अहोम, जहां नॉर्थ ईस्ट की बात आए, जहां आसाम वगैरह की बात आए, आप अहोम करिए। और यहां देखिएगा आप, ये है अहोम, मैं आपको नागा अहोम, ये अहोम देख रहे हैं आप, ये कहाँ है? नॉर्थ ईस्ट में है, इसी इलाके की बात हो रही है, नॉर्थ ईस्ट, नागा और अहोम, अहोम की बात हो रही है। अब इनका जरा मैं चित्रण भी दिखा दूं। ये है अहोम ट्राइब, ये है अहोम ट्राइब, ये इनके फाउंडर हैं जिनका नाम है सुखापा। अहोम डायनेस्टी, अहोम डायनेस्टी या एम्पायर के जो शुरुआत जिन्होंने की या उसके संस्थापक आप कह सकते हैं, उनका नाम है सुखापा। ये है Ahom tribe, Ahom tribe. The important tribe of Bihar, Bihar में कौन सी है जरा देखेंगे, पहले हम उसको देख लें। बिहार में कौन है? बिहार में चेरो हो गई, चेरो, ऐसे आपका मुंडा संथाल भी बिहार में पाए जाते हैं, और ये हो गया, ठीक। तो इसमें अगर हम उत्तर ढूंढने की कोशिश करेंगे तो इसमें कुछ कौन सा उत्तर आएगा? इसका आएगा मुंडास। मुंडास तो कि ज्यादा उसमें तादाद में है, तो मुंडास कहाँ हो गए? यहाँ देखिए, ये देख रहे हैं मुंडास, थोड़ा सा और बड़ा करूंगा, ये है मुंडास, आपके दिमाग में बैठ जाना चाहिए। अहोम मतलब नॉर्थ ईस्ट, मुंडास मतलब यहाँ, गखर खोकर मतलब आप पंजाब कश्मीर में निकल जाइए। ये हो गया आपका मुंडास, ठीक। Who use the services of Banjaras as trading nomads? अब हुआ ये कि कई एम्परर या कई किंग थे, उन्होंने क्या किया, उन्होंने जो बंजारा प्रजाति है, बंजारा लोग हैं, उनको यूज किया, क्योंकि बंजारा का काम ये था कि वो सामान लाते थे, वो यहां से वहां ले जाते थे। तो इन्होंने इनका यूज किया कि भाई हाँ ऐसा करो कि यहाँ पर हमारे सैनिक हैं, आप ला दो और हमारा जो खाद्यान्न है, कहीं लड़ाई हो रही है, कोई वॉर हो रहा है, तो इसको लेके जाओ। ये इन्होंने यूज किया। किस किस ने यूज किया यहाँ पर? ये है अलाउद्दीन खिलजी और ये जहांगीर। अलाउद्दीन खिलजी, जहांगीर, किसको यूज किया? बंजारा नोमैडिक ट्राइब, बंजारा खाना बोदो जो जनजाति है उनको यूज किया। तो इसमें क्या उत्तर लिखेंगे? अलाउद्दीन खिलजी, जहांगीर दोनों ही है, तो आपको बोथ ऑफ these करना पड़ेगा, बोथ ऑफ these है इसका उत्तर। Who were known as the Rathakars? रथ मतलब होता है चेरियट, रथ, कार्स मतलब जो उसमें उसको बनाते हैं, जिसको जो उसको क्रिएट करते हैं। तो चेरियट, चेरियट मतलब होता है रथ, हिंदी में रथ, रथ होता है, अंग्रेजी में चेरियट होता है, चेरियट को बनाने वाले रथ मेकर्स, चेरियट मेकर्स, इसका उत्तर होगा A. How many units of villages were called चौरासी? अब चौरासी का मतलब ये होता है 84, ये ना हिंदी में तो चौरासी मतलब 84 ही होता है। तो कितने विलेजेस थे, कितने गांव हैं जिससे, जिसको मिला के अगर ये हम ऐसे मैं गिनती करने लगूं 84 हो गए, तो इसको मिला के एक चौरासी बनता था, तो इसका उत्तर है चौरासी, 84 है इसका उत्तर है।
ये कहाँ की व्यवस्था है ये भी तो जानना चाहिए आपको। ये व्यवस्था है गोंड की। गोंड ध्यान रहेगा, गोंड, गोंड दिखा देता हूं आपको अगर मेरे पास हो तो। गोंड, गोंड, अच्छा ये, ये लोग जो है ये गोंड के ही हैं, गढ़कटंगा भी गोंड है, तो इस यहां से थोड़ा सा अंदाजा लगाइएगा आप। गोंड, गोंड कहां पर है? ये गोंडवाना इलाका, मध्य गोंड कहां पर है? छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, ये पूरा इलाका गोंडवाना कहलाता है। A division of Gond kingdoms controlled by a particular clan was termed as, मतलब एक भाग, डिवीजन मतलब भाग, जो गोंड किंगडम कंट्रोल करता था बाय अ पर्टिकुलर क्लैन, कोई कुल, क्लैन मतलब होता कुल, वो इसे कंट्रोल करता था, उसको क्या कहते थे? क्या उत्तर है इसका? उसका उत्तर है गढ़, गढ़, गढ़। इसलिए आप देखेंगे यहां पर अगर मैं आपको थोड़ा सा एक्सपैंड करके दिखाऊं तो गढ़कटंगा का ही एग्जाम्पल ले लेते हैं। गढ़कटंगा गोंड की बात हो रही है, बड़ा साम्राज्य था। यहां पर आप देखेंगे सब गढ़ गढ़ दिखाई देंगे, एवरीथिंग is गढ़ गढ़ गढ़, बहुत क्लियर नहीं है, अंदाजा लगा लीजिए। यहाँ पर, यहाँ भोपाल है, ओके, उस हिसाब से अंदाजा लगा लीजिए। गढ़। The main occupation of Gond tribes, Gond tribe जो गोंड जनजाति है उनका मेन ऑक्यूपेशन क्या था? इनका मेन ऑक्यूपेशन था खेती किसानी। खेती किसानी क्लियर दिया हुआ है आपके डिस्कशन में। Who was Bir Narayan? Bir Narayan, तो बीर नारायण कौन थे? इसकी मैं थोड़ी सी आपको कहानी बता देता हूं पहले। वैसे ये रानी दुर्गावती, दुर्गावती के पुत्र थे। हुआ ये कि यहां की बात बता रहा हूं, ये है अपने, ये जो साहब है इन्होंने अपने आप को, ये थे तो राजा, हम्म, कहां के? गढ़कटंगा के, ये गढ़कटंगा के राजा है, ठीक। इन्होंने अपना ये चाहते थे राजपूत बन जाए, तो ब्राह्मणों को बहुत जमीन वगैरह दी। और उसके बाद ये जो साहब हैं इन्होंने अपना नाम या अपनी उपाधि धारण कर ली संग्राम सिंह, संग्राम सिंह, ठीक। इनके जो पुत्र हुए, इनके पुत्र हुए दलपत। कौन हुए? दलपत। दलपत ने एक राजपूत महारानी, महारानी राजकुमारी, राजकुमारी से शादी की जिसका नाम था रानी दुर्गावती। ये रानी दुर्गावती हुई। तो अब मैं आपको ले चलता हूं, दलपत किसके पुत्र हुए? जो गोंड, गोंड राजा थे उनके दलपत पुत्र हो गए। इन्होंने शादी की किससे? रानी दुर्गावती से। और इनसे जो बे, बेटा पैदा हुआ, इनसे जो बेटा पैदा हुआ उसका नाम है वीर नारायण। उस समय छोटे थे तो राणा दुर्, रानी दुर्गावती ने सारा सारा संभाला और मुगलों से लोहा भी लिया इन्होंने। लोहा मतलब लिटरली नहीं, मतलब उनके अटैक को बहुत बढ़िया तरीके से संभाला और अपने आप को उन, उनके अधीन नहीं होने दिया, या कहें अपने को उनके हवाले नहीं किया, और फाइनली इन्होंने अपनी जान दी। तो यही रानी दुर्गावती आप रिलेट करिए, अगर लक्ष्मीबाई के नाम से अगर आप अवगत हो तो रानी दुर्गावती लक्ष्मीबाई जैसी थी, उसी के लेवल की थी। तो सन है रानी दुर्गावती के बेटे हैं वीर नारायण, बेचारे ये भी आगे चल के उनका भी देहांत हो गया।
The Ahom tribes migrated from, कहां से आए थे वो होम ट्राइब आए कहां से थे? देखें, ये है म्यांमार, ये है म्यांमार, यहीं से चले आए थे ये। ये जो ब्रह्मपुत्र की घाटी है ना, यहीं पे ये बस गए थे। Myanmar, Burma, Myanmar, Burma, Aung San Suu Kyi, याद रखिएगा, नोबेल प्राइज विनर है वो। पाइक, पाइक आर, पाइक क्या है देखिएगा आप, ये जो लोग आपको दिख रहे हैं ना, ये है पाइक, ये जो पीछे दिख रहे हैं, एक दो तीन, ये तो एक दो, एक ही, एक ही चित्र है ये दोनों, नहीं अलग अलग एंगल से लिया गया है। ये कौन है? पाइक। पाइक है बेगार। बेगार मतलब होता है कि जो आप किसी को बुलाएं और पैसा ना दे उसको, बोले भैया काम करो आप, तो उसे बेगार कहते हैं। तो वही पाइक होते थे, इन्होंने क्या किया था, पूरे जनगणना करके अहोम लोगों ने डिवाइड कर रखा था, ये भाग ये भाग, और ये जो भाग है यहां से आज आपका समय है तो इतने पाइक भेज दीजिए, आज आपका समय है तो आप पाइक दे दीजिए, मतलब इन लोगों को वो करना पड़ता था, बेगारी करनी पड़ती थी। तो इसका उत्तर है द फोर्स लेबर, बेगार, फोर्स लेबर मतलब काम करो पैसा तो नहीं मिलेगा। मैं द फॉलोइंग पे आ जाते हैं। गद्दी, गद्दी, अब आप गद्दी पे आइए पहले। गद्दी मतलब क्या? ये ट्राइब है। गद्दी कहाँ है? गद्दी गडरिया, गड्डी गडरिया का ट्राइब है वेस्टर्न हिमालय में, इस जगह पे वेस्टर्न हिमालय, ठीक। गड्डी गडरिया कैसे करेंगे आप, किससे रिलेट करेंगे? शेपर्ड ट्राइब। इसका मतलब यह है कि भेड़ बकरियां चराने वाले, गड्डी गडरिया। फिर आइए आप बढ़ोत, बढ़ोत बारह विलेज, बड़ा बढ़ोत बारह, बरौत है बेसिकली ये बारह विलेज। अब आइए रथकार्स, अभी मैंने आपको बताया रथकार्स मतलब चेरियट मेकर, रथ बनाने वाले। अब कोलीज और भील्स मैंने क्यों बाद में बताया, अब पहले आपको ले जाऊं तब आपको एकदम क्लियर हो जाएगा, चित्र भी दिखाऊंगा इनका। कोलीज ढूंढिए जरा कहाँ है, कोली, कोली, कोली कहाँ, कर्नाटक, महाराष्ट्र, गुजरात। कोली, ये कोली हो गए, ये कोली हो गए, कोली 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 कोली, तो कहां पर आ गए, किससे मिलाएंगे आप? महाराष्ट्र कर्नाटका, महाराष्ट्र कर्नाटका, महाराष्ट्र कर्नाटका, ठीक, कोली मिला लें इनसे। वैसे अपने पास सही उत्तर है, गलत होगा तो सही कर देंगे। भील्स, भील्स, भील कहाँ गए? Western central India, central western India, कहाँ गए भील? ये देखिए, ये सेंटर है, ये वेस्टर्न है, वेस्टर्न सेंट्रल इंडिया, भील। चलिए अब इसका सही उत्तर देख लें, ये इसका सही उत्तर, गड्डी शेफर्ड ट्राइब यानी पशुचारण करने वाले, Koli Maharashtra Karnataka, Bhil central western India, मध्य पश्चिम, रथकार जो चेरियट बनाते थे, रथ बनाते थे, बढ़ौत बारह विलेजेस, अगर यहां चौरासी होता तो एट्टी फोर विलेजेस होता, ठीक है। अब हम आ गए हैं फिल इन द ब्लैंक्स पे। तो society was divided according to the rules of, किसके रूल के हिसाब से डिवाइडेड थी? ब्राह्मण्स, ब्राह्मण्स पर मेन है ना, तो इसका उत्तर सीधा आप वर्ण व्यवस्था कर दीजिए। इसका आगे उत्तर है वर्ण व्यवस्था। क्या है? वर्ण व्यवस्था, ब्राह्मणों ने बनाई थी। A large number of dash were found in the present day of Chhattisgarh. Chhattisgarh में आज कौन सारे लोग, बहुत सारे लोग रहते हैं। पहले मैं आपको दिखाऊं, गोंड कहाँ है? गोंड छत्तीसगढ़ सबसे पहला नाम है गोंड। ये आप आ जाइए गोंड, ये गोंड छत्तीसगढ़।
Nomadic pastoralist got the thing they needed through dash system. अब नोमैडिक पैस्टोरलिस्ट मतलब ये थे जो जो चलाते चराते थे भेड़ बकरियों को, मवेशियों को। अब इनके पास क्या है? इनके पास या तो दूध होगा, या इनके पास पनीर होगा, मक्खन होगा, दही होगा, यही तो होगा, इसके अलावा तो और चीज़ नहीं, या मांस होगा, मांस क्योंकि जानवर है, तो इससे तो ये पूरी चीज़ें नहीं कर सकते, है ना। कंघी करनी है तो आपको कंघी चाहिए होगी। तो तो ये जो बाकी लोग थे उन लोगों के साथ एक बार्टर सिस्टम होता था कि भाई ऐसा है, आप हमें चावल दे दो, राइस दे दो, और हम आपको पनीर दे देते हैं। तो इसको कहते हैं बार्टर सिस्टम। इसमें पैसे का लेन देन नहीं होता, इसमें सामान का लेन देन होता है। तो इसका उत्तर है barter system, B A R T E R, barter system. The Cheros were defeated by dash in 1591। Cheros, ये चेयर लिखा है, इसको आप चेरो कर दीजिए, मैं आपको चित्रण दिखा देता हूं ताकि आपको आइडिया रहे कि दिखते कैसे थे। ये चेरोज है, इनको किसने हराया था? राजा मान सिंह। ये मेम नहीं है, मान सिंह है ये, राजा मान सिंह 1591 में। Dash the thief of Gakhars was made a noble by Akbar. Gakhar, Gakhar आ जाइए, पहले गखर दिखाऊंगा आपको, गखर पे आइए। ये है गखर, पंजाब कश्मीर, गखर, ये सबसे ऊपर देख रहे हैं आप गखर। इनको किन्होंने बनाया था? इन, इसमें एक साहब थे बड़ा इंपॉर्टेंट, उनको अकबर ने सूबेदार बना दिया था, मनसबदार बना दिया था। कौन से नाम है इनका? Kamal Khan Gakhar, Kamal Khan Gakhar. Historical works called Buranjis were written is dash in dash Ahom language. तो यहाँ पर जब मैं अहोमों की बात करता हूँ, ये सब अहोम चल रहा है, ये सब अहोम है, अहोम है, अहोम है। तो इसमें क्या किया कि एक बुरांजी करके एक हिस्टोरिकल ऐतिहासिक वर्णन है, उसको इन्होंने अहोम में तो कन्वर्ट किया, असमीज में भी किया, क्योंकि सारा जो जब भी आप अहोम की बात करें असम आपके दिमाग में होना चाहिए, असमीज इसका उत्तर होगा, असमिया भाषा में। सवाल जवाब है ट्रू और फॉल्स वाला। Tribes were not divided into numerous unequal classes, बिल्कुल सही है, क्योंकि tribes का मतलब ये होता है जनजातियां या tribes का मतलब ये होता है। अब वर्ण व्यवस्था में क्या है, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, और उसमें भी बहुत डिवीजन था, उसके आधार पे आपके जो काम आप करते हैं। जनजातियों में ऐसा नहीं था, बहुत ऊपर और बहुत नीचे नहीं था, सब लोग ऑलमोस्ट इक्वल डिवाइडेड थे, तो इसलिए ट्रू कर दीजिए। Most of the tribes kept written record, बिल्कुल ही गलत है, हमको जनजातियों के बारे में नहीं पता चलता, बाकी लोग क्या है लिखित काम करते थे। जैसे अगर आप मुगल एम्पायर, दिल्ली सल्तनत के बारे में बात करें, दिल्ली सल्तनत में हर जगह इंस्क्रिप्शन है, अभिलेख है। जो भी हमारे अलग अलग मुगल एम्पायर में मुगल राजा आए, उनके कहीं ना कहीं उनकी जीवनी है, या उन किसी न किसी ने उनके बारे में लिख दिया, या कोई ट्रैवलर है उसने लिख दिया। इनके पास रिटर्न रिकॉर्ड नहीं थे। ये सब जो चीज़ थी, चीज़ थी मौखिक थी, वा, वा, वाचिक और मौखिक। मतलब ये जो पिताजी थे उनको मिला उनके दादाजी से, उनको मिला उनके पिताजी मतलब इनके परदादा जी से, और आपको मिलेगा आपके पिताजी से। इस तरीके से आपको मौखिक तौर पे या फिर ये कहें ट्रेडिशनल वे में आपको ट्रेडिशन पास होता है। Banjara caravan were called tanda. अब बंजारा जो लोग थे या बंजारा लोग देख रहे हैं, ये एक कैरावन में चलते थे, मतलब कारवां, बहुत सारे लोग एक साथ चलते थे और 600 से 700 लोग भी हो सकते हैं इसमें। ये एक किसी साहब ने बताया है, चैप्टर में हमने डिस्कस किया है। तो ये जो है इनको टांडा कहते थे, बिल्कुल सही है ये, true Tanda. Akbarnama mentions the Gond kingdom of Garhkatanga that had 70,000 villages, बिल्कुल ही सही है। अकबरनामा, अकबरनामा जो है वो लिखा था अबुल फजल साहब ने, किसके लिए? अकबर के लिए। और उसने जो गोंड किंगडम की बात की है, वहां पर गढ़कटंगा है, गढ़कटंगा में जो, गढ़कटंगा में जो जिस तरीके से विलेजेस के नंबर बताए 70,000, ये गढ़कटंगा 70,000 विलेज, एक राज की बात बता रहा हूं। Rani Durgavati of Garhkatanga was widow of Sangram Shah, बिल्कुल ही गलत है, मैंने आपको बताया संग्राम शाह जो थे वो तो आप मान लीजिए गोंड राजा थे, उनके बेटे हुए दलपत, उन्होंने शादी की रानी दुर्गावती से, आर डी कर देता हूं, रानी दुर्गावती से, उनका बेटा हुआ वीर नारायण। ऐसी कहा-, ऐसी कहानी है। तो ये इनकी विडो नहीं थी, ये दलपत की विडो थी, दलपत की विधवा थी वो। Ahom society was divided into clans, khels, बिल्कुल सही है। तो ये बात हुई इस चैप्टर की। हमने कोशिश की कि पूरा चैप्टर हम कवर कर लें इन सवाल जवाब से। अगर आप चैप्टर अगर आप इस सवाल जवाब के बाद देखेंगे तो आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। चलिए, शुक्रिया, मेहरबानी।